Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. So इस वीडियो में हम प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस देख रहे हैं MPPSC AE and MP sub engineer के लिए। ये जो एनालिसिस आप देख रहे हैं ये 2020 20 पेपर के लिए है ना, 2020 में जो पेपर हुआ था उसका एनालिसिस है। तो MPPSC AE के लिए हम बात करेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ट्रांसपोर्टेशन जो है वो 20 मार्क्स के लिए पूछा गया था। उसके बाद environment, FM, RCC, soil mechanics, strength of material, steel, CPM and water resource, ये सभी 10-10 मार्क्स के थे। तो ट्रांसपोर्टेशन एक ऐसा सब्जेक्ट निकल करके आ रहा है 2020 के एनालिसिस करने पर जिसका वेटेज सबसे ज्यादा रहा है 20 मार्क्स का, जिसमें रेलवे वगैरह इंक्लूडेड है, है ना, रेलवे, हाईवे, पेवमेंट वगैरह इंक्लूडेड। तो ट्रांसपोर्टेशन एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको बिल्कुल भी हमें नहीं छोड़ना है यदि हम MPPSC AE को टारगेट कर रहे हैं। तो ट्रांसपोर्टेशन के हर एक एक क्वेश्चन को एकदम बारीकी से एनालाइज करिए, सॉल्व करिए। प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, सबसे पहले प्रायोरिटी दीजिए ट्रांसपोर्टेशन को। उसके बाद जितने भी आपको सब्जेक्ट दिख रहे हैं सभी का इक्वल वेटेज है। तो यहाँ से एक चीज ये भी पता चलती है कि आप किसी भी सब्जेक्ट को ऐसे सीधे छोड़ नहीं सकते हैं, है ना, सभी सब्जेक्ट का इक्वल वेटेज है तो कहीं से भी कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हमें सभी सब्जेक्ट को इक्वली टाइम देना है, ट्रांसपोर्टेशन को प्रेफरेंस देना है MPPSC AE को जो बच्चे टारगेट कर रहे हैं उनके लिए। उसके बाद हम बात करते हैं MP SUB-ENGINEER के 2020 के पेपर को एनालाइज यदि हम करें तो दो शिफ्ट में पेपर, पेपर हुआ था, शिफ्ट 1 एंड शिफ्ट 2। तो शिफ्ट 1 में और शिफ्ट 2 में दोनों में आप देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन का वेटेज 14 एंड 15 मार्क्स है। तो अगेन टारगेट आप MPPSC AE भी कर रहे हैं, टारगेट आप सब इंजीनियर भी कर रहे हैं, दोनों में ट्रांसपोर्टेशन का वेटेज सबसे ज्यादा देखने को मिल रहा है। तो ट्रांसपोर्टेशन तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है हमें, है ना, सब कुछ पढ़ लेना है ट्रांसपोर्टेशन में, बड़ा सब्जेक्ट है, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। वहीं पर यदि आप एनवायरनमेंट की बात करेंगे तो शिफ्ट नंबर 1 में 14 मार्क्स के लिए पूछा गया था, वहीं शिफ्ट नंबर 2 में, शिफ्ट 2 में 9 मार्क्स के लिए था। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा वेरिएशन हमें देखने को मिल रहा है एनवायरनमेंट के वेटेज की यदि हम बात करें दोनों पेपर के लिए। तो वहीं पर बीएमसी बिल्डिंग मटेरियल का जो वेटेज है वो भी 13-15 मार्क्स रहा है। मतलब बीएमसी बिल्डिंग मटेरियल एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है सब इंजीनियर पॉइंट ऑफ व्यू से। जो बच्चे सब इंजीनियर की प्रिपरेशन कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे, उसके बाद बीएमसी को आपको सेकंड नंबर पे रखना है, ठीक है। वैसे ट्रांसपोर्टेशन बीएमसी सेम ही कैटेगरी में लाया करना चाहिए। ये वो सब्जेक्ट मैं बता रहा हूँ जिनको आपको प्रेफरेंस देना है, आपको सबसे पहले प्रायोरिटी देना है, इनको ही पढ़ना है और उसके बाद फिर आपके पास टाइम रहता है तो दूसरा सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है। तो बीएमसी एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, MPPSC AE में ये सब्जेक्ट नहीं पूछा जाता। तो दो जो बच्चे दोनों एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस बात को भी ध्यान रखें कि बीएमसी आप पहले ना पढ़ लीजिए, है ना। MPPSC में ही नहीं, AE में नहीं पूछा जाएगा बीएमसी। MPPSC AE की जब एग्जाम आप देते हैं उसके बाद जो सब इंजीनियर के लिए 15 दिन है वहां पर आप बीएमसी पढ़ेंगे। उसके बाद हम देखें सर्वेइंग, तो सर्वेइंग का जो वेटेज है वो भी 12 marks and 13 marks shift 1 shift 2 में आपको देखने को मिल रहा है। तो सर्वेइंग भी बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है MP sub engineer point of view से हम बात करें तो MPPSC में AE में ये सब्जेक्ट भी नहीं पूछा जाता है।
उसके बाद W R E water resource engineering जिसको हम हाइड्रोलॉजी इरिगेशन के नाम से जानते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। सॉइल मैकेनिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रोल प्ले करता है। आ, वहीं पर यदि आप नीचे सब्जेक्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा strength of material, structure analysis और स्टील, ठीक है। इनका वेटेज दोनों पेपर में, दोनों पेपर में तीन तीन मार्क्स, चार मार्क्स इस तरीके का ही रहा है। तो ये वो सब्जेक्ट है जिनको आप ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं भी देंगे। ये पेपर जो 2020 का है इसको एनालाइज करने पर ये चीज़ समझ में आ रही है, लेकिन देखो क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, है ना, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप सबसे पहले transportation, environment, soil mechanics, BMC, surveying, ठीक है, हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन, इनको सबसे पहले प्रायोरिटी दीजिए आप। और उसके बाद फिर आप सोम, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जिसको हम कह रहे हैं, स्ट्रक्चर एनालिसिस, स्टील की तरफ मूव करिए, ठीक है। और यदि आप MPPSC AE को टारगेट कर रहे हैं तो फिर बीएमसी और सर्वेइंग को आप बाद में पढ़ेंगे, और एस्टिमेशन कॉस्टिंग को भी आप MPPSC AE की एग्जाम के बाद पढ़ने वाले हैं। क्लियर? तो ये 2020 पेपर का एनालिसिस था MPPSC AE का और MP SUB-ENGINEER का। तो GATE ACADEMY और Advait Education लेकर क्या है कोर्स आप सभी के लिए दोनों एग्जाम को टारगेट करते हुए, जिसकी क्लासेस रनिंग है। 7 तारीख से ये कोर्स लॉन्च हो चुका है, जिसकी डेमो क्लास भी यूट्यूब पे Advait Education चैनल पर अवेलेबल है, ठीक है। तो आप यदि ज्वाइन करना चाह रहे हैं इस कोर्स को तो तुरंत ज्वाइन करिए, एक हज़ार रुपये में अवेलेबल है। GATE ACADEMY लाइव ऐप पर लाइव क्लासेस होगी। यदि आपकी कोई भी क्लास मिस भी हो जाती है लाइव फॉर्म में तो वही क्लास रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल रहेगी, ठीक है। जैसी लाइव क्लास एंड होती है उसके 3 से 4 घंटे बाद वही क्लास आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में ऐप पे देखने को मिल जाएगी। तो बिल्कुल भी देरी मत करो, बहुत कम समय बचा है दोनों एग्जाम में, तुरंत इस कोर्स को ज्वाइन करो।